आप सभी का स्वागत है Success key98 पर और आज कवर करेंगे 7 से 8 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और हाँ, इसका पूरा PDF जो है आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम के ग्रुप के ऊपर। टेली, टेलीग्राम के ऊपर आप सर्च मारना Success key98, वहां पर आपको जो है एक ग्रुप मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करेंगे, हर एक PDF भी आपको वहां पर शेयर कर दिया जाता है। सो चैनल के ऊपर जो भी नए है, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और क्लास स्टार्ट करने से पहले बोलूंगा, आप हमारे एप्लीकेशन जो है Success key98 है, इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आप आने वाले हर एक एग्जाम के लिए अपने फोन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में जो है एग्जाम दे सके और वहां से एक साल वाला पैकेज भी बाय कर सकते हैं ताकि आने वाले एक साल तक आप मात्र 349 में हर एक एग्जाम का जो Mock Test है वो वहां पर दे पाए। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ 600 मेगावाट की खोलोंगचू पन बिजली परियोजना के लिए विकास के लिए जो है वो साइन किया है? 600 मेगावाट के लिए जो है आपका खोलोंगचू पन बिजली परियोजना के लिए किस देश के साथ जो है वो हाथ मिलाया है? तो वो देश है आपका भूटान। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी। एक बात और याद रखिएगा, कभी-कभी आपके एग्जाम में यह भी पूछ देगा आप सभी से, खोलोंगचू जो ये नदी है, ये हालांकि ये जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ना, ये कहां पर 600 मेगावाट का बनेगा? भूटान में। और सहायता कौन करेगा? तो भारत। लेकिन इसके नाम पर एक नदी भी है, एग्जाम में पूछ देगा ये नदी कहां पर पड़ता है, तो आप क्या बोलेंगे? भूटान। और भूटान के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? लोटे सेरिंग। और वहां का मुद्रा क्या है? तो थिम्पू। और वहां की और राजधानी बोला, वहां का मुद्रा क्या है? तो वो है आपका भूटानीस नुगुलट्रुम। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, संस्कृति मंत्रालय ने 28 जून से 12 जुलाई तक पेड़ लगाने के लिए किस त्योहार को मनाने का जो है वो निर्णय लिया है? यानी 28 जून से 12 जुलाई तक पेड़ लगाने के लिए, इसको बढ़ावा देने के लिए सांस्कृतिक मंत्री ये कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल, इनके द्वारा एक योजना चलाया गया है। उस योजना का नाम क्या है? तो उस योजना का नाम है संकल्प प्रवाह, ऑप्शन नंबर आपका बी। और कौन-कौन से पेड़ ज्यादातर लगाए जाएंगे इस बात के ऊपर भी जो है वो चर्चा किया गया है। तो पेड़ का, पेड़ के नाम भी मैंने लिख दिए, बरगद, आंवला का पेड़, पीपल का पेड़, अशोक का पेड़ और बेल का पेड़। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने कुमाऊं में भारत का पहला लाइकेन पार्क विकसित किया है? इंडिया का पहला लाइकेन पार्क कुमाऊं में जो है वो स्थापित किया गया है। यह आपको बताना है यह कुमाऊं जो है वो कहां पड़ता है, तो यह पड़ता है आपका उत्तराखंड में, ऑप्शन नंबर सी। अब आपके माइंड में आ रहा होगा भाई लाइकन ये क्या है। आपने देखा होगा अक्सर समुंदर के अंदर, टीवी में देखे होंगे, पानी के अंदर एक रुआ की तरह, कॉटन की तरह हिलता हुआ देख रहे हैं ना ये सब चीज, ये इसी को बोलते हैं हम सभी क्या, लाइकन, ठीक है। और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? बेबी रानी मौर्य। और राज्यपाल बोल रहा हूं, मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका देहरादून। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वरिष्ठ नागरिकों के लिए वरिष्ठ नागरिक सुविधा केंद्र कौन से राज्य की सरकार स्थापित करने वाली है? वरिष्ठ नागरिक सुविधा केंद्र स्थापित करने वाला राज्य है आपका हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर आपका डी। और वो जो नागरिक केंद्र स्थापित किया जाएगा उसका नाम क्या है? तो उसका नाम भी आप सभी याद रखिएगा, वरिष्ठ नागरिक सुविधा केंद्र, ठीक है। और आज का पहला क्वेश्चन यहीं से निकल कर आ रहा है, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, वहां के राज्यपाल कौन है और वहां का राजधानी क्या है। यह तीन चीज आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न जो हमारे पास आ रहा है वो यह है, ऐतिहासिक जीत के बाद निम्नलिखित में से कौन है जो मालवी का राष्ट्रपति बन गया है? यानी मालवी जो कंट्री है उसका प्रेसिडेंट जो है वो अभी कौन बना है, उनका नाम बताना है। तो उनका नाम है आपका लजारस चाकेरा, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। और मालवी जो कंट्री है उसका कैपिटल क्या है, राजधानी, तो उसका राजधानी है आपका लियोंगे। और मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं वहां पर, तो मलावियन क्वाच, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। निम्नलिखित में से किस सिंगर को, किस गायक को जो है वो मिशेल अमोबा, नाम सुने होंगे ना, माइकल अमोबा इनको बोलते हैं, जो ये थी बराक ओबामा की क्या है ये बीबी है, पता है ना। इनके द्वारा बीईटी मानवतावादी पुरस्कार दिया गया है। ये कौन गायिका है जो आपके सामने फोटो में दिखाई दे रही है? तो इनका नाम है आपका बियॉन्स, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, और हाँ ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछता है, जो बीईटी ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड किसको मिला है इस बार, तो आप क्या बोलेंगे, सिंगर बियॉन्स को, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चेहरा याद आ रहा है, वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा गोल लगाया गया था मैरियो गोमेज के द्वारा, जो जर्मनी के रहने वाले हैं, जिन्होंने हाल ही में फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी है। कहां, किस टीम के खिलाड़ी हैं? तो जर्मनी के, option number D. Star player थे वर्ल्ड कप में। अगर आप फुटबॉल के प्रेमी हैं तो इनका चेहरा देखकर ही आप सभी समझ गए होंगे ये कौन है, मारियो गोमेज। ठीक है, और एक बात और, ये जर्मन के है तो जर्मन का मुद्रा क्या है? तो जर्मन में मुद्रा इस्तेमाल होता है यूरो। कैपिटल बर्लिन, और वहां के राष्ट्रपति का नाम क्या है जर्मनी का? फ्रैंक वाल्टर स्टेनमेयर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय आईसीसी एलिट पैनल में प्रवेश करने वाला सबसे कम उम्र का एम्पायर बन गया है? आपने अक्सर देखा होगा आईपीएल में, वनडे क्रिकेट में इनको एम्पायरिंग करते हुए। ये इंडियन, ये इंडियन है, ठीक है, याद रखिएगा। और ये मध्य प्रदेश के लिए क्रिकेट खेलते थे, ठीक है। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है नितिन मेनन, ऑप्शन नंबर आपका डी। सबसे कम उम्र के एम्पायर बन चुके हैं जो आईसीसी के एलिट पैनल में प्रवेश पाए हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, अब्दुल्ला अल मोहसिन चौधरी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस राष्ट्र के, किस देश के रक्षा सचिव थे? तो यह जो आपके हैं अब्दुल्ला अल मोहसिन चौधरी, यह बांग्लादेश के जो है डिफेंस सेक्रेटरी थे। और बांग्लादेश का राजधानी क्या है? तो ढाका। बांग्लादेश का मुद्रा टाका। और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री का नाम अगर पूछा जाए तो आप सभी क्या बोलेंगे? शेख हसीना। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक वर्ष के लिए भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में किस नियुक्ति को किया गया है? यानी एक साल के लिए अपॉइंटेड किया गया है ऐसा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, उनका नाम, तो उनका नाम है के के वेणुगोपाल। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट, गांठ बांध लेना ये क्वेश्चन को। यही है आपके के के वेणुगोपाल। वेणुगोपाल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछेगा, मतलब पूछेगा। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया किसको नियुक्त किया गया है एक साल के लिए? तो के के वेणुगोपाल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्विगी कौन है ये? आपने देखा होगा ना, अपने ग्राहकों को पैसा जमा करने में सक्षम बनाने के लिए एक डिजिटल वैलेट लॉन्च करेगा। यानी स्विगी का डिजिटल वैलेट उनके कस्टमर के लिए लॉन्च करने के लिए कौन सा बैंक जो है वो सहायता करेगा? तो वो बैंक है आपका आईसीआईसीआई बैंक, ऑप्शन नंबर आपका बी। और आईसीआईसीआई बैंक का टैगलाइन किया है हम है ना, हेडक्वार्टर मुंबई। और चेयरपर्सन अध्यक्ष कौन है आईसीआईसीआई बैंक का? तो गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। और सीईओ कौन है? तो संदीप बख्शी। ठीक है, ये भी याद रखना है सारे पॉइंट बैंक के बारे में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राष्ट्र के प्रधानमंत्री ने एक मेगा बिलियन 10 वर्षीय रक्षा योजना शुरू की है? अब ये 10 वर्षीय रक्षा योजना के अंदर ना 270 बिलियन, कितना मैंने बोला, 270 बिलियन डॉलर खर्चा करेगा ऑस्ट्रेलिया, ताकि वहां के डिफेंस सिस्टम को बहुत स्ट्रांग बनाया जा सके। ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया के पीएम कौन है? Scott Morrison, capital Canberra, और मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक ने नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत गंगा नदी के कायाकल्प के लिए कितनी राशि जो है, कितना लोन जो है वो आवंटित किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा नमामि गंगे स्कीम के तहत? तो 400 मिलियन डॉलर, ऑप्शन नंबर आपका बी। और वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट डेविड मालापास। गठन कब हुआ था? 1944 में। और हेडक्वार्टर क्या है वर्ल्ड बैंक का? तो वॉशिंगटन डीसी, जो अमेरिका में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में दुनिया में किस स्थान पर है? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के मामले में इंडिया जो है वो पांचवें स्थान पर है। पहले पर कौन है? तो पहले पर है आपका चीन, चाइना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईसीएमआर ने एक खुलासा किया है कि कोविड 19 कोरोना वायरस के लिए वो वैक्सीन लॉन्च करने वाला है, कोवैक्सीन, सभी को पता होगा। डेट क्या किया गया है निर्धारित? 15 अगस्त। और बड़े-बड़े साइंटिस्ट सवाल उठा रहे हैं कि 1 से 2 महीना में ह्यूमन ट्रायल कैसे कर सकता है आईसीएमआर। सवाल के घेरे में है कि इतना जल्दी वैक्सीन कैसे लॉन्च कर सकता है, क्योंकि अगर कम से कम बात करें तो 6-7 महीना तो लग ही जाता है, अगर रात दिन भी एक किया जाए फिर भी, फिर भी 1 से 1.5 महीने के अंदर ह्यूमन ट्रायल कंप्लीट करना ये बहुत बड़ा सवाल के घेरे में है। बहुत सारे साइंटिस्ट इसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन आईसीएमआर का कहना है कि 15 अगस्त को ये वैक्सीन लॉन्च की जाएगी और 15 अगस्त को प्रधानमंत्री जो है वो भाषण भी देने वाले हैं, याद रखिएगा। ठीक है, और डीजी कौन है आईसीएमआर का? तो बलराम भार्गव, ये याद नाम याद रखना क्योंकि आईसीएमआर आज के डेट में बहुत चर्चा का विषय है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारतीय अपने न्यूनतम रक्षा सौदे के तहत किस देश से 21 मिग 29 लड़ाकू जेट खरीदने की योजना बना रहा है? कहां से मिग 29 लड़ाकू जेट विमान खरीदने का? तो रूस से, रसिया से। रसिया के president Vladimir Putin, capital Moscow, और मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? रशियन रबल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने 7 लाख भूमिहीन किसानों को लोन प्रदान करने के लिए बलराम योजना शुरू की है?
किसने? तो यह शुरू किया गया है उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा और इसके ऊपर एक हजार से जा एक हजार प्लस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा। जितने भी सात लाख जिनके पास जमीन नहीं है वैसे किसान हैं, उनकी सहायता हो पाए। और उड़ीसा का मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक, राज्यपाल गणेशी लाल और कैपिटल आपका भुवनेश्वर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, चुनाव अभियान के लिए किस राष्ट्र के राष्ट्रपति ने उनकी तस्वीर के इस्तेमाल के खिलाफ आदेश दिया है, यानी जो है वो प्रतिबंध लगा दिया है? तो श्रीलंका के राष्ट्रपति ने 5 अगस्त से वहां चुनाव होने वाला है, ठीक है, रात को साढ़े ग्यारह बजे वाले क्लास में कल ही मैंने बताया था आप सभी को। और आप सभी को पता है इसके पहले जो प्रधानमंत्री थे श्रीलंका का वो कौन थे? महिंदा राजापक्सा। जो गोटा, जो वहां के राष्ट्रपति है गोटा रा, राजापक्सा, उनके चचेरे भाई हैं। तो उन्होंने ये बोला है कि मेरा फोटो या मेरा चित्र या मेरा पिक्चर कोई इस्तेमाल नहीं करेगा चुनाव प्रचार में, प्रतिबंध लगा दिया गया है श्रीलंका के राष्ट्रपति के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका बी। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का? आज का, सात और आठ दोनों जुलाई का। इसका पूरा PDF आपको टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दिया गया है, तो जाकर वहां से डाउनलोड आप सभी कर लीजिएगा। और आज की क्लास का टाइमिंग नोट कर लेना ताकि आपका क्लास ना छूटे। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।